आज में आप लोगों के लिए एक ऐसी प्राचीन जगे लेके आया हूं जहां जाकर सबकी मुरादे पूरी हुदियें तो चलिए चलते हैं और जानते हैं इस प्राचीन अगर के बारे में सिद्वली धाम एक प्राचीन सिद्वीट मली रहे जो भगवान हनुमान को समर्पित है और उत्राखन के पौड़ी गडवाल के कोड़वार में स्थित है मंदिर लोकप्रिये हील स्टेशन लैंस्टाउन के मार्ट पर है गडवाल हिमाले के असाधन द्रश्चे के बीच एक सुन्दर भगवान हनुमान की मूर्ती के साथ सिद्बली मंदिर के अंदर दो प्राकतिक पिंडी पवित्र पत्तर है एक भगवान हनुमान से सम्बंदित है दूसरा गुरु गोर्क नाजी से सम्बंदित है जो प्राचिन काल में अपने आप रकट होगा था बाद में भगवान हनुमान की प्रतिमा की स्थापना की थे सिद्बली मंदिर में भंडारी की परंपरा है जहां लोग अपने इच्छा पूरी होने के पाथ भक्त सहिट सभी गरीगों को भोजन कराते हैं मंदिर के बरामदे से दृष्ट शांदार है आप एक छोटी सी नदी और पहाड के उपर घुमाबदा रास्ते को देख सकते हैं जो सीधे लैंस्टाउन नामाग एक छोटे सी हील स्टेशन पर जाता है सभी के लिए शांदी पूर्ण पवित और आध्यात्मिक स्थान है सिध्वली मंदिर एक हिंदू मंदिर है लेकिन अन्य धर्मों के धर्मों में भी लोकप्री है मंदिर में हर साल दिसंबर में भव्वेशी सिध्वली मेला आयोजित किया जाता है यह इस समय के दोरान है कि परियतक भक्तबरी संख्या में आते हैं सिद्बनी मंदिर शीष पर इस्तित है जो नीचे से आने वाले प्रियाटोकर के लिए 1500 से ज़्यादा शीरियों की यात्रा करने पड़ती है सिद्बनी मंदिर में मार्चिट से लगवग 5 किलोमीटर हैद्वार से लगवग 70 किलोमीटर शीकेश से लगवग 90 किलोमीटर और दिल्ली से लगवग 235 किलोमीटर है सिद्बनी मंदिर से 10-11 किलोमेटर आगे डुगड़ा में दुरुगा देवी जी की मंदिर की गुफा है जो की काभी प्राचिन गुफा है यह तो बस एक छोटी सी बहुत छोटी सी जानकाई थी बड़ आगे मैं और भी ज़्यादा डिटेल में सिद्बनी की हिस्ट्री, कोड़द्वार की हिस्ट्री और दुर्का मंदिर की हिस्ट्री के बारें बताऊंगा तो ग्याइज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दवा दिए ताकि आप लोगों तक और भी इंफॉर्मिशन पहुच सकें